क्लास एट का एक्सरसाइज 2.4 का क्वेश्चन नंबर एट है हम लोग के पास, और इसमें कह रहा है half of a herd of deer are grazing in the field. यहाँ पे बतला रहा है कि एक डियर का झुंड है, हिरन का झुंड है, उसमें से आधा हिरन जो है वो घास चर रही है, and three fourth of the remaining are playing near by, और उसमें से जो बच गया, रिमेनिंग मतलब बच गया, उसमें से जो बच गया आधा, उसका थ्री फोर्थ पास में ही खेल रही है, नियर प्लेइंग नियर बाय, पास में ही खेल रही है। द रेस्ट नाइन, और उसके बाद उतना निकलने के बाद जो है नाइन नो डियर जो है are drinking water from the pond, और नो डियर जो है पॉन्ड में जाकर तला, ए, पानी पी रही है, ठीक है, तालाब में जाकर पानी पी रही है। Find the number of deer in the herd, तो फिर उस झुंड में टोटल कितने हिरन हैं, टोटल हिरन की संख्या निकालना है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है यहाँ पे, और इसमें टोटल डियर्स की संख्या को निकालना है, नंबर ऑफ डियर निकालना है। तो यहाँ पे हम लेट कर लेते हैं, let the total number, total number of deer, total number of deer क्या है, एक्स, अभी पता नहीं है इसलिए हम एक्स मान लेते हैं इसको। उसके बाद उसमें से बतला रहा है कि आधा जो है चर रहा है, ग्रेजिंग ग्रास, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं नंबर ऑफ ग्रेजिंग डियर, हम यहाँ पे लिखते हैं number of grazing, grazing deer equal to हो जाएगा वन बाई टू, हाफ बोल रहा है, one by two of X total का, तो इसका कितना हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा ये one by two into X हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि एक्स बाई टू इतना घास चल रही है। इसके बाद बोल रहा है कुछ उसमें से खेल रही है three by fourth, three fourth जो है रिमेनिंग का मतलब जो बचा हुआ है इसका, ठीक है। तो नंबर ऑफ हम यहाँ पे लिखते हैं number of playing deers, playing deer equal to हो जाएगा थ्री फोर्थ, तो थ्री फोर्थ हो गया three by four of remaining, मतलब रिमेनिंग ये हुआ, आधा निकल गया तो आधा ही बचेगा, तो रिमेनिंग यही हो जाएगा, तो एक्स बाई टू हो जाएगा, एक्स बाई टू। तो इसको सॉल्व करते हैं, ये कितना आ जाएगा three by four into X by two आ जाएगा। तो यहाँ पे ये कोई कटने वाला नहीं है, यहाँ हो जाएगा मल्टीप्लाई, इक्वल टू हो जाएगा थ्री एक्स, बाय फोर टू जा एट, ये हो गया। इतना डियर घास चर रही है और इतना डियर उसमें आ जो बच गया उसमें से जो है इतना डियर वो खेल रही है, ठीक है। अब जो बच गया वो हो गया, उसका नंबर दिया हुआ है, तो अब हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिखेंगे यहाँ पे, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो इन दोनों को टोटल में से अगर हम इन दोनों को जोड़कर निकाल दें तो हमें वो टोटल नाइन जो है वो इक्वेशन बनेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा टोटल, टोटल क्या है, टोटल हमारा एक्स है, टोटल एक्स है, इसमें से हम माइनस करेंगे इन दोनों नंबर्स को, तो हम माइनस करेंगे तो इन दोनों को हम ब्रैकेट के अंदर लिख लेते हैं x by two plus three x by eight, ये हो गया। और इक्वल टू इतना करने के बाद नाइन जो है वो पानी पी रही है तो नाइन नंबर दिया हुआ है। ये हमारा इक्वेशन क्रिएट हो गया। अब इक्वेशन क्रिएट हो गया, इसको हम Solve करेंगे। यहाँ पे x माइनस हो गया और इसको हम एलसीएम ले लेंगे, इसके अंदर Solve करते हैं तो एलसीएम लेंगे तो एट आएगा क्योंकि टू का टेबल में एट आता है। तो यहाँ पे एट ले लेते हैं और टू से इसको डिवाइड करते हैं तो फोर बार में जाएगा, टू फोर जा एट हो गया। फोर को फिर हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एक्स हो जाएगा, फोर एक्स फिर प्लस हो गया। फिर इस एट को इस एट से हम डिवाइड करेंगे तो वन बार में जाएगा, वन को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स ही रहेगा। ये इसको ब्रैकेट बंद कर दिए और यहाँ पे इक्वल टू नाइन जैसे कि तैसे रख दिए इसको। अब यहाँ पे इन दोनों को ऐड हो जाएगा तो इसका मतलब है कि ये इससे माइनस होगा, तो हम इस ब्रैकेट को हटा लेते हैं। हम यहाँ पे लिखते हैं एक्स बाई वन लिखते हैं, हम इसके नीचे वन लगा सकते हैं, फिर माइनस हो गया और यहाँ पे ये सेवन एक्स जुड़ गया ये और नीचे में एट हो गया और इक्वल टू यहाँ पे नाइन जो है वो वही है। अब यहाँ पे इन दोनों के एलसीएम लेने से हमें कितना मिलेगा, हमें मिलेगा एट, एट मिल गया। अब यहाँ पे इस एट को हम इससे डिवाइड करेंगे तो एट बार में जाएगा और उस एट को हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट एक्स हो गया और इस एट को हम इस एट से डिवाइड करेंगे तो वन बार में जाएगा और वन को हम सेवन एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन एक्स ही आएगा, ये हो गया। और यहाँ पे तो माइनस हो जाएगा और ये नाइन जो है यहाँ पे रहेगा, तो यहाँ पे इसको माइनस कर देते हैं तो एट एक्स में सेवन एक्स चला गया तो एक्स बचेगा, ओनली एक्स। और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहाँ पे एट नाइन जा, एट नाइन जा सेवेंटी टू हो रहा है, ये सेवेंटी टू, तो एक्स इक्वल टू मेरा निकल गया सेवेंटी टू और एक्स इक्वल टू जो है वो total number of deer, total number of deer मतलब जितने भी डियर हैं वहाँ पे सबकी संख्या इतना ही है, तो एक्स इक्वल टू सेवेंटी टू, तो यही होगा सेवेंटी टू डियर और यही इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलेंगे।